हलो दोस्तों क्लास 11 की फिजिक सेकेंड में इस समय हम सब लोग तरल दाप पड़ रहे हैं और आज हम सब लोग तरल दाप के तीसरे एपिसोड में द्रो दाप के नियम तथा वाई मंडलिय दाप क्या होता उसके बारे में पढ़ने वाले हैं तो आप सभी बच्चों का हमारे एपनी प्यारिस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है तो द्रो दाप जो है यह इस चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टर टॉपिक है नुमेरिकल्स के लिए भी है इनके बारे में जानना बहुत जरूरी है ठीक है आगे के जो टॉपिक होंगे वो इसी पर डिपेंड होंगे भी है बैरोमीटर और मैनोमीटर जो है यही वाइमंडली दाप ग्याद करने के लिए किया जाता है गीज दाप क्या होते हैं उनके बारे में भी हम सब लोग पढ़ेंगे तो यहां पर हम सुरूरात करेंगे द्रो दाप के नियम पिछले वीडियो में हम सब लोगों ने गह पर दाप कामान समान होता है अगर द्रो रुका हुआ है वीराम आवस्ता में क्योंकि हम तरल दाप पर रहें और तरल दाप जो है कीवल और कीवल द्रो जब रुका हुआ होगा इस्थिर द्रो जो होगा ठीक है उसमें प्रियोग होगा ठीक है हमारी यहां पर इसे जिक्स म तो अगर ये एक बीकर हमने लिया है, इस बीकर में H गहराई नीचे हमने एक ही 36 तल पर 3 पॉइंट लिये है, 36 तल मतलब ये सीधी लाइन, उर्धोधर तल मतलब ये उर्धोधर लाइन, ठीक है, तो 36 तल मतलब ये सीधी लाइन, इस सीधी लाइन पर जितने भी पॉइंट आ में एक द्रो भरा है उस द्रो का घनत तो कितना है रो और द्रो के ऊपरीद वाले तल से कितनी गहराई नीचे हमने तीन पॉइंट जली रहे हैं A, B और C और इन पर हम दाब निकालेंगे, हम जानते हैं कि किसी भी द्रो में अगर घहराई में जाते हैं तो दाब का मान बढ़ तो इस द्रों में कितनी गहराई हम नीचे जा रहे हैं? तो point A के लिए H गहराई के लिए दाब का सूत्र होता है rho GH गहनत, G गुरुत्य तरण और H होता है height गहराई ठिक ऐसा ही बिंदू B के लिए कितनी गहराई है? मेन बात गहराई देखना है कितनी गहराई है, h गहराई नीचे, h गहराई के लिए दाब का सूतर, rho g h, c भी h गहराई नीचे है, तो इसके लिए भी दाब का सूतर क्या होगा, rho g h, गहराई देखी जाएगी, तो गहराई तीनों की सेम ही है, तीनों point के लिए, तो इसले पी ए बरावर, पी बरावर, पी A मतलब बिंदू A का दाब, PV मतलब बिंदू B का दाब, PC मतलब बिंदू C का दाब, जो है या बिंदू C पर दाब, रो, G, H होपर, ठीपी है, सेकंड बेखते हैं, तो सेकंड इसको है, ये भी एक most important है, इसमें चीजों को अच्छे से समझना है, द्रो का दाब केवल, रो मतल गहनत्त, G मतलब गुरुत्य तोरण, वह एच पर निर्भर करता है, ठीक, गहनत्त, गुरुत्य तोरण और गहराई पर निर्भर करता है, यहां किसी पात्र के छेतरफल, वह आकार पर निर्भर नहीं करता है, जो पात्र है, वो किस आकार का है, कैसा ये उसको नहीं देखत जैसे हमने तीन अलग अलग पात्र लिये एक पात्र लिया है कितनी गहराई के लिए हम दाब लिखा लेंगे पहले वाले पात्र में एच गहराई के लिए यहां पर इसके पाद पर यह निचली सतय पर एक पॉइंट लिया ए इसके निचली सतय पर भी यह और इसके निचली सतय पर सी समान उचाई तक तीनों में क्या भरा हुआ है द्रो भरा हुआ है समान उचाई तक तीनों में क्या भरा हुआ है द्रो भरा ह गया है ठीब है और सभी के घनत तो समान है यानि सभी जो पानी डाला गया है पानी सभी में एक ही परकार का पदात डाला गया तो घनत तो सेम होगा अब एच गहराई के लिए दाप का सूर्ट रो जी एच तो बिंदू ए का दाप कितना होगा रो जी एच बिंदू भी कितनी गहराई नीचे है उपर इतल से रो जी एच एच गहराई नीचे है तो इसका दाब भी कितना होगा रो जी एच C के लिए, कितनी गहराई की बात हो रही, एच गहराई तो RO, G, H, RO, GANET, RO, GANET और G तो सेम ही रहेगा, प्रतवितल की बात हो रहीजे अब आगे बढ़ता है, तो अगला किसी भी बिंदू पर, समझे किसी भी बिंदू पर उसकी गहराई मतलब द्रो में, द्रो में कह सकते हैं किसी भी बिंदू पर उसकी गहराई से मापा जाता है ठीक है, उसकी गहराई से दाब मापा जाता है यह यहाँ पर दाब लिख देना है दाब मापा जाता है ना कि द्रो की कुल मातरा से अगर हमको दाब कहीं पर भी मापना है, किसी भी द्रौ में, तो हम किसे मापने हैं, गहराई से, उचाई से, ठीक है, ना कि द्रौ में कितनी मात्रा है, जैसे समुद्र में कितनी मात्रा है, जलकी उससे हमको नहीं मतलब, कितनी गहराई की बात करें, आप गहराई की बात करें तो गहराई कितनी है, वो गहराई का जो दाब होगा, वो शेम ही होगा, तो वहाँ द्रो की कुल मात्रा हम नहीं दीएखिजिंगे, हम केवल और केवल द्रो की गहराई देखिएग और एक खास बाल, द्रो का घहनत, ये रो, रो भी देखना है, ठेका है, आगे, द्रो की भिन भिन मात्राएं एक जैसा दाब लगाती है द्रो की भिन भिन मात्राएं एक जैसा दाब लगाती है मतलब अगर आप समुद्र में देखेंगे तो द्रो की मात्रा ज्यादा है नदी में देखेंगे द्रो की मात्रा कम है तालाब में देखेंगे द्रो की मात्रा और ज़्यादा कम है या नल कूप में देखेंगे और भी ज़्यादा कम है एक मग्गे में देखेंगे तो और भी ज़्यादा कम है लेकिन दाव सभी में एक चैसा होगा क्योंकि दाब किसको देखता है, पदार्थ को, पदार्थ कौन है, द्रो, द्रो मतलब जल को लिया गया है और H ये चीज और G, तीन चीजे देखी जाते हैं, तो तीनों के तीनों पानी है, तो जाहिर सी बात है घनत तो तिनों का सेम होगा, कहराई भी सेम हमने रखी है, जी तो सेम होगा ही होगा, बाकी सब के लिए दाब बराबर होगा और इसी पॉइंट को, इसी को हम क्या कहते हैं, ध्रो इस्थैतिक विरोधा भास हमको ये महसूस होगा, कि अलग-अलग मात्रा हैं, तो दाब जादा होगा जैसे समुद्र वगएरा में और नदी वगएरा में ये महसूस होगा, कि दाब जादा है लेकिन ऐसा नहीं होता, ये हमारा विरोधा भास होता है ठीक है ऐसा अनुभाव करते हैं लेकिन ऐसा होता नहीं है ठीक आगे पाच्वा नंबर समान द्रोव में उर्ध्वा धर्तल या द्रोव इस्तम्भ समान द्रोव अगर एक बीकर लिया द्रोव समान ही है या दो बीकर ले लिया अगर उर्ध्वा धर्तल की बात करेंगे ये उर्ध्वा धर्तल में दो पॉइंट है एक ए है दूसरा बी उर्ध्वा धर्तल में इस्थित या द्रोव इस्तम्भ की बात की जाएगी में इस्थित बिंदों के दाब भिन भिन होते हैं तो ए पर दाब अलग बी पर दाब है ठीक है हमेशा नीचे वाला दाब जो होता है वह जयादा होता है उपर वाले कितना ज्यादा हो रो जी एच मतलब दोनों की बीच की दूरी याद रखी उर्द्वा धर तल एक ही होना चाहिए एक तरफ पानी उचाई की तरफ दूसरी तरफ पानी का तल बराबर रहना चाहिए यह तो दाब इधर-उधर कुछ हो सकते है ठीक है तो यह याद रखी द्रव के हमेशा उपर वाले बिंदु के दाब कम होते है और नीचे वाले बिंदु के दाब ज्यादा होते है ठीक है तो नीचे वाले बिंदु उपर दाब ज्यादा होता है उपर वाले बिंदु उपर दाब कम होता है कितना ज्यादा होता है जिसे हम बि दाब होगा, तो इसका इतने द्रोग का दाब, बराबर बिंदु B का दाब, ठीक, तो यह याद रखिए, अगर दो बिंदु उर्धु अधरतल में इस्थित है, तो उनकी बीच द्रोग जो दाब का अंतर होगा, A और B में, जो दाब का अंतर होगा, A को इधर ले जाएंगे तो दाब का अंतर कितना आ जाएगा, rho g h, ठीक भी है, आप चलिए आगे बढ़ते हैं, जो की last topic है, इस वीडियो का, वायू मंडल ये दाब, वायू मंडल ये दाब क्या होता है, इसके बारे में देखते हैं, तो वायू मंडल ये दाब, इसको समझे है, वायू मंडल पहले क किसे कहते हैं, ठीक है, तो प्रतवी को घेरे हुए गैसी आवरण, प्रतवी को बहुत, हमारे प्रतवी पर चार ओर से क्या, बेभेन परकार की गैसे, उनका जो भी आवरण होता, उनका जो भी mix, mixer होता है, या मिस्रन होता, उसी को क्या कहते हैं, वायू मंडल कहते हैं, ठी समताप मंडल, छोब मंडल ये सभी मंडल होते की नहीं, वैसे कह सकते हैं, उन्हीं को कहते हैं परत, तो प्रतभी की प्रतेक वायो मंडल ये परत, छोब मंडल, समताप मंडल ये सभी, तो प्रतभी की प्रतेक वायो मंडल ये परत, अपने उपर की सभी परतों का भार सहन करत जैसे नीचे वाली जो परत है यह अपने उपर वाली परत का क्या सहती है दाब वो नीचे यह तो जाएगा प्रत भी नीचे कीचेगी ना परत को तो प्रतिवी की प्रतीक वायमंडलिये परत अपने ऊपर की सभी परतों का भार सहन करती है, ठीक है, यह भार ही उनपर दाब लगाता है, जहीं भार है तो दाब लगेगा ही लगेगा, जिसी हम कहते हैं वायमंडलिये दाब, ठीक है, तो प्रतिवी की जो वायमंडलिये परत होती है उपर वाली पर नीचे वाली पर पर जो दाब लगाती है उन्हीं को कहा जाता है वाय मंदलीए दाब वाय मंदलीए दाब को पीनाट से लिखा जाता है एट्मोस्פhéric K पीनाट इसका मातर पास्कल पी ए या नियूटन प्रति मीटर स्कॉर भी होता है, बार, टार ये सबी चीज़े भी होती है, ठीक भी है, गैसी ये दाव की बात करेंगे, तो हम M.H.G. में क्या ले जाते हैं, मात्र को को ले जाते हैं, ये चीज़ याद रखेंगे, ठीक है, तो गैसो का जो दाव होता है, वो M.H.G. की बात करेंगे, M.H.G. में मान देगा, ठीक भी है, आगे, पी नॉट बराबर, अगर इसका हमको कभी भी मान चाहिए होगा, गहराई में, जो पी नॉट का मान होता है, वो रूजी H से कहीं कहीं कर योज किया जाता है, वैसे तो इसका प्राया मान होता है, एक 0,0, गुड़े 10 की घात 5 पासकल, याद रखिए 10 की घात 5 पासकल, एक वाई मंडलिय दाब जो होता है, एक ATM, ये वैल्यू होती है, एक ATM की, ठीक है, एक ATM, वाई मंडलिय दाब, ठीक है, वाई मंडलिय दाब, एक वाई मंडलिय दाब जो होता है, वो 10 की घात 5 पासकल के प डाले जा सकते हैं उसका डेरिवेशन पढ़ेंगे बैरोमीटर टॉरिसली का कथन जो की उसमें होगा और फिर इसके बाद मैनोमीटर पढ़ेंगे उसी में ठीक है तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक जरूर कीजिएगा मिलते ह हैं नेक्स्ट वीडियो में अगर आप लोगों को इसकी नोट्स चाहिए तो आप सब लोग हमारे टेलिग्राम पर जोइन कर सकते हैं आधर्स डिजिटल प्लस टेलिग्राम का जो नाम है अच्छा लिंक भी दिया गया है आप लोग जा सकते हैं लिंक भी वहां से देख सकत ठीक है एब आउद में मिलते फे नेक्स्ट वीडियो